Hello everyone, welcome back to your own channel market analysis. दोस्तों आज हम डिस्कस करने वाले हैं ओवरऑल मार्केट का क्या स्ट्रक्चर रहने वाला है, क्या कुछ लेवल्स हमें आगे चल के देखने को मिल सकते हैं, तो डीपली एनालिसिस करेंगे। Nifty mid cap, small cap, Nifty fifty and bank Nifty और आईटी कंप्लीटली डिटेल में आज एनालिसिस करने वाले हैं। क्या जो मार्केट है वो और भी यहाँ पे गंभीर रूप ले सकती है या फिर एक बॉटम बन चुका है, तो उन पे हम डिस्कस करने वाले हैं। ये है अपनी nifty मिड कैप। सबसे पहले इसके बारे में हम चर्चा करेंगे। बेसिकली कहना चाहूँगा ये अभी क्या है, ये एक इम्पोर्टेंट सपोर्ट लेवल है जिस पे अभी ये आके रुकी हुई है। ये वाला लेवल अगर ये यहाँ पे सस्टेन कर जाती है और वापस बाउंस बैक ले लेती है तो शायद यही इसका बॉटम बनेगा और उसके बाद इसमें रिकवरी आने के चांसेस है। मतलब एक बार रिकवरी आने के चांसेस बिल्कुल है, हो सकता है उसके बाद यहाँ पे वापस से हमें गिरावट होते हुए दिखाई पड़ जाए। बट कहना चाहूँगा जब अब प्राइस एक्शन बनता है तो वो इस तरीके से बनता है, मान के चलो इस तरीके से वी शेप रिकवरी हुई, उसके बाद वापस नीचे गिरावट हुई, लेकिन फिर वापस बाउंस बैक कर गया, मतलब हायर हाइज बनने स्टार्ट हो जाएंगे और फिर से ये एक नए हाइज बनाते हुए आपको दिखाई दे सकती है। और कहना चाहूँगा अगर ये वाला लेवल यहाँ पे ब्रेक कर दिया तो फिर आपको सीधा सीधा जो फॉल है वो यहाँ तक दिखाई पड़ सकता है, 15,500 तक के लेवल्स इजीली दिखाई पड़ सकते हैं। इस पर आप जो नज़र बना के रख सकते हैं। अगर मैं बात करूँ स्मॉल कैप के बारे में तो ये भी अपने सपोर्ट के आसपास आके रुका हुआ है। अगर यहाँ पे सस्टेन कर जाता है तो एक छोटी सी यहाँ पे बाउंस बैक हमें देखने को मिल सकता है और उसके बाद देखते हैं या तो ये थोड़ा बहुत करेक्शन करके वापस से बाउंस बैक लेगा या फिर ये नया लो लगाने के लिए रेडी हो जाएगा। लेकिन हमारा जो इंपॉर्टेंट सपोर्ट अब नेक्स्ट जो दिखाई दे रहा है वो ये है 16,800 का। यहाँ तक मार्केट आते हुए आपको इजीली दिखाई दे सकती है। अब हम बात कर लेते हैं दोस्तों nifty फिफ्टी के बारे में। आप देख सकते हैं nifty करीब सिक्स परसेंट गिर चुकी है अपने टॉप से और bank nifty एट परसेंट गिर चुकी है अपने टॉप से। ठीक है, अभी भी हम देखेंगे तो ये एक ही चैनल में यहाँ पे ट्रेड करा रही है और ये चैनल अभी कंप्लीट कब होगा, जब ये एटलीस्ट इस लेवल के आसपास आके बाउंस बैक लेगी। ठीक है, एंड छोटे टाइम फ्रेम की अगर मैं बात करूँ तो ये वाला जो लेवल है वो एक इंपॉर्टेंट सपोर्ट है। इससे अगर मार्केट थोड़ा सा बाउंस बैक लेती है, ठीक है, ये वाला फिर से आपको रेजिस्टेंस यहाँ पे नजर आएगा। इस वाले रेजिस्टेंस को अगर ये सस्टेन करके यहाँ पे ब्रेक कर देती है तो फिर आपको वापस से अपर साइड में जाते हुए नजर आ सकती है। अदरवाइज होगा क्या, ये यहाँ तक जाएगी, उसके बाद यहाँ पे होगा इसको रेजिस्टेंस फेस और उसके बाद वापस से ये डाउन आएगी। इस लो तक आने के बाद फिर ये क्या करेगी, वापस से एक नया लो लगाने के लिए रेडी हो जाएगी। इस तरीके से प्राइस एक्शन यहाँ पे काम करता हुआ आपको नज़र आ सकता है। तो ये वाला जो लेवल है वो हमारा इम्पोर्टेंट रहने वाला है। 24,500 तक के लेवल्स इजीली आपको दिखाई पड़ सकते हैं। अब हम बात कर लेते हैं nifty बैंक के बारे में। nifty बैंक भी आप देख सकते हैं ओवरऑल एट परसेंट की यहाँ पे जो करेक्शन हो चुकी है आज के दिन बहुत ही ज़बरदस्त करेक्शन होती हुई नजर आई है। हालांकि मॉर्निंग में इसमें पॉजिटिविटी थी और इसने थोड़ा सा अपसाइड मोमेंटम भी दिखाया, बट ये सस्टेन नहीं कर पाई। यहाँ पे इसने रेजिस्टेंस फेस किया, उसके बाद ज़बरदस्त यहाँ पे करेक्शन हमें देखने को मिला है। अगर मैं इसकी पाँच मिनट के टाइम फ्रेम में बात करूँ, क्योंकि हम दोस्तों क्या करते हैं, हम nifty बैंक में ट्रेड करते हैं, तो उसके बेस पे अगर मैं बताना चाहूँ तो आप देख सकते हैं हमने कहाँ कहाँ पे कैसे ट्रेड लिया था, उसके बारे में हम डिस्कस कर लेते हैं। अगर दोस्तों आप ऑप्शन में ट्रेड करते हैं, nifty फिफ्टी और bank nifty में ट्रेड करते हैं, तो आपको एक चीज़ समझनी चाहिए कि जब तक मार्केट अपनी डायरेक्शन ना पकड़ ले तब तक आपने कोई भी ट्रेड नहीं लेना होता है। क्योंकि स्टार्टिंग की अगर मैं बात करूं, एक से डेढ़ घंटे तक आपको क्या देखने को मिलेगा, यहाँ पे वोलेटिलिटी आपको देखने को मिलेगी। यहाँ पे आप किसी भी तरीके से यहाँ पे ट्रैप हो सकते हैं। यहाँ पे चांसेस आर वेरी हाई कि आप यहाँ पे लॉस करके ही जाएंगे। बट अगर आप अपने अंदर पेशेंस रखते हैं, ट्रेड लेने से पहले जो पेशेंस होता है वो रखना होता है। यहाँ पे स्टॉक्स में क्या होता है, हमने स्टॉक्स ले लिया, उसके बाद हमें पेशेंस देना पड़ता है। लेकिन यहाँ पे ऑप्शन बाइंग की बात कर रहा हूँ, यहाँ पे हमें सिर्फ और सिर्फ ट्रेड लेने से पहले हमें पेशेंस दिखाना पड़ता है। अगर आपने ट्रेड लेने से पहले पेशेंस नहीं दिखाया तो आपको मुसीबत का सामना करना पड़ सकता है। क्योंकि आप देख सकते हैं इस जगह मार्केट ओपन हुई, यहाँ पे क्या कर रही है, बिल्कुल फ्लैट कारोबार, ठीक है। उसके बाद इसने डाउन साइड एक मूवमेंट दिया। अगर किसी ने यहाँ पे पोजीशन बनाई भी है तो उसको वापस रिवर्स कर दिया गया, यानी ऑप्शन बाइंग में जीरो जीरो, यहाँ पे आपको कहीं ना कहीं लॉस ही होगा। उसके बाद क्या हुआ, यहाँ पे गिरावट हुई, इसमें भी हमने कोई ट्रेड नहीं लिया, यहाँ तक हमने जो है इंतजार किया है। उसके बाद इसने जो है बाउंस बैक किया है, ठीक है, और फिर वापस जो करेक्शन हुई है और ये वाला जो लो यहाँ पे ब्रेक किया है, तब हमने एक एंट्री बनाई थी और उसके बहुत ज़बरदस्त मोमेंटम यहाँ पे हमें देखने को मिला। एक अच्छा खासा टारगेट हमने हिट किया है। हालांकि बताना चाहूँगा, मैंने जो प्रॉफिट बुक किया था वो इसी कैंडल के बीच में ही बुक कर लिया था, क्योंकि यहाँ पे 50,500 का जो है साइकोलॉजिकल लेवल था, इस वजह से मैंने यहाँ पे प्रॉफिट बुक करना सही समझा। बट उसके बाद भी इसमें काफ़ी करेक्शन हुई है, ये करीब 50,160 के आसपास ये गया था, काफ़ी अच्छी करेक्शन उसके बाद हुई है। बट इसके लिए आपको कभी भी रिग्रेट नहीं करना चाहिए। उसके बाद आप देख सकते हैं फिर से वापस बाउंस बैक लिया, फिर मतलब अभी आप देख रहे हैं यहाँ पे एक फिर से एक सपोर्ट बन चुका है ज़बरदस्त तरीके से, ठीक है। अगर आपने कल को इसमें ट्रेड करना है तो बताना चाहूँगा इसमें किस तरीके से ट्रेड हो सकता है, आप इस चीज़ का ध्यान रखना। देखो अपर साइड में ये वाला रेजिस्टेंस बन चुका है आप लोगों के लिए और ये है सपोर्ट। अगर इस बीच में कहीं पे भी bank nifty आपको ट्रेड करती हुई मिल जाती है तो आपने कोई भी ट्रेड यहाँ पे नहीं लेना है, क्योंकि ये क्या है, नो ट्रेडिंग जोन होता है। या तो ये अपर साइड में ब्रेक करे तब हम देखेंगे, या फिर नीचे की साइड में ब्रेक करे तब हम देखेंगे। और एक छोटा सा मोमेंटम हमें कैप्चर करना है। तो nifty बैंक की बात मैं कर रहा था, ओवरऑल अगर मैं देखूं तो यहाँ पे अगर गिरावट होती है, ये वाला लेवल अगर ब्रेक होते हैं तो सीधे सीधे आपको ये वाले लेवल आते हुए दिखाई पड़ सकते हैं।
ये थोड़ा सा जो एरिया है ये एक कंसोलिडेशन एरिया है, यानी यहाँ पे काफ़ी टाइम बिता सकती है। यहाँ पे अगर फॉल भी आता है तो वो धीरे धीरे ही आता हुआ आपको दिखाई पड़ेगा, क्योंकि ये क्या है, यहाँ पे कंसोलिडेशन एरिया है, यहाँ पे एक बहुत ही स्ट्रॉन्ग सपोर्ट है। हो सकता है यहाँ से आपको बाउंस बैक लेते हुए मार्केट इस साइड में चलता हुआ दिखाई पड़ सकता है। अब हम बात कर लेते हैं दोस्तों nifty आईटी में। इसमें बिल्कुल भी करेक्शन नहीं हुई, आप देख पा रहे हैं ये बिल्कुल टॉप के आसपास ही खड़ा हुआ है। इसका जो टॉप लगा था आप देख सकते हैं 43,800 के आसपास का जो टॉप लगा है और अब ये 42,200 के आसपास खड़ा हुआ है, यानी कोई खास करेक्शन इसमें हुई नहीं है, एक ही जगह पे ये कंसोलिडेशन कर रहा है। और nifty आईटी में आगे एक पोटेंशियल भी मुझे नज़र आ रही, क्योंकि यहाँ पे जो इन्वेस्टर हैं, बड़े-बड़े प्लेयर हैं, वो इंडल्ज हैं और यहाँ पे कहीं ना कहीं वो एक्युमुलेशन कर रहे हैं। तो अब हम देखेंगे आईटी के कौन-कौन से वो stock हैं जिनमें एक अच्छी परफॉर्मेंस हमें दिखाई पड़ सकती है। सबसे पहला stock है अपना इन्फोसिस। इसको आप देख सकते हैं दोस्तों काफ़ी दिन से क्या कर रहा है, कंसोलिडेशन कर रहा है, बिल्कुल भी गिरावट नहीं हुई। आप देख सकते हैं मार्केट में एट एट परसेंट की यहाँ पे गिरावट हो चुकी है, जबकि इन्फोसिस में बिल्कुल भी यहाँ पे गिरावट नहीं हुई है। तो इसका मतलब आप समझ सकते हैं यहाँ पे कोई बड़ा प्लेयर ऑलरेडी एंटर्ड है और यहाँ पे एक्युमुलेशन जारी है। तो देखते हैं आगे क्या कुछ मोमेंटम देखने को मिल सकता है। ये एक इसका कंसोलिडेशन फेज है, अगर इसको ये क्या करेगा, यहाँ पे ब्रेक करेगा, एक अच्छा मोमेंटम आपको देखने को मिल सकता है। नेक्स्ट हो गया अपना विप्रो। ये देख सकते हैं हायर हाइज हायर लोज बनते हुए जा रहे हैं। इस तरीके से अगर इसमें एक ट्रेंड लाइन ड्रॉ की जाए तो आप देख सकते हैं ये धीरे धीरे क्या करेगा, यहाँ पे सस्टेन होने के बाद यहाँ पे एक अच्छा ब्रेकआउट आपको दिखा सकता है। इसको भी आप अपने एंड पे स्टडी कर सकते हैं। नेक्स्ट हो गया अपना एच सी एल टेक्नोलॉजी। ये भी बिल्कुल टॉप पे कंसोलिडेशन कर रहा है। अगर कोई भी स्टॉक्स या इंडेक्स अगर वो बिल्कुल टॉप पे जाके अपने आप को यहाँ पे सस्टेन कर लेता है और यहाँ पे एक कंसोलिडेशन फेज चल जाता है, तो इसका मतलब ये होता है दोस्तों कि चांसेस आर वेरी हाई कि वो अपर साइड में ब्रेक करना चाहता है। तो देखते हैं आगे क्या कुछ मोमेंटम हमें देखने को मिलता है। Last but not the least TCS, इसको भी आप अपने एंड पे स्टडी कर सकते हैं। बेसिकली बताना चाहूँगा इसमें इस तरीके से एक ट्रेंड लाइन हम ड्रॉ करेंगे और इस ट्रेंड लाइन को ये धीरे धीरे क्या करेगा, यहाँ पे टेस्ट करेगा और उसके बाद ये अगर इसको ब्रेक कर देता है एक अच्छा मोमेंटम हमें फिर से देखने को मिल सकता है। तो इस पे आप जो नज़र बना के रख सकते हैं। तो आज की वीडियो में दोस्तों इतना ही। आई होप आपको ये लर्निंग सीरीज अच्छी लगी होगी। अगर अच्छी लगी हो तो लाइक करें। Thank you so much, thanks for watching.